नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील पुनिया और आप देखना शुरू कर चुके हैं JINU GROUP SERVICES। दोस्तों, शर्म की हदें तो तब पार हो जाती है जब पाकिस्तान की मीडिया चीख चीख कर कहती है कि बालाकोट में ऐसी कोई भी घटना नहीं हुई जिसमें कि कोई जनहानि हुई हो। पाकिस्तानी मीडिया ने झूठ बोलते हुए जनता को दिखाया कि भारतीय वायुसेना विमानों के LOC में एंट्री करते ही पाकिस्तान की वायुसेना हरकत में आ गई और जवाबी कार्रवाई करते हुए भारतीय वायुसेना के विमानों को खदेड़ दिया। और साथ Pak media ने झूठ बोलते हुए कहा कि भारतीय विमानों ने हड़बड़ाहट में पहाड़ी इलाके में एक दो धमाके कर दिए। ये सब बातें Pak media झूठ बोलते हुए अपना पल्ला झाड़ रही है, जबकि एक Pak media के पत्रकार ने बालाकोट के आम नागरिक से इस सब के बारे में पूछा तो उस नागरिक उस नागरिक ने सब सच्चाई बता दी और Pak media ने गलती से उसी इंटरव्यू को स्क्रीन पर दिखा दिया। वो कहते हैं ना, झूठ के पैर नहीं होते, और Pak media का इतना बड़ा झूठ पकड़ा गया। पूरी दुनिया जानती है कि इन हमले वाले कैंप्स में जैश के कितने लोगों को ट्रेनिंग दी जाती थी और ये भी जानती है कि इन हमलों में पाकिस्तान ने क्या-क्या खोया है। अब कौन से मुंह से पाक इन जैश के कैंप्स की हिदायत हिदायती करे। पूरी दुनिया जानती है कि कारगिल युद्ध में पाक ने अपने सैनिकों के शव लेने से भी इनकार कर दिया था ताकि दुनिया में पाक की बेइज्जती थोड़ी कम हो। और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये भी आई है कि उस पहाड़ी इलाके को पाक सेना ने घेर लिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक उन सभी शवों को तीव्रता के साथ ठिकाने लगाया जा रहा है। वहां के सभी सबूत पाक सेना मिटाने में लगी हुई है ताकि भारतीय वायुसेना के इस निशाने की पुष्टि नहीं की जा सके, ना की जा सके। दोस्तों, भारतीय वायुसेना के इस शौर्य में, इस शौर्य से आप अपने विचार किस प्रकार प्रकट करना चाहते हैं? आपके विचार में भारतीय वायुसेना का ये शौर्य किस तरह का है? आप अपने विचार इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मिलते हैं अगली नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।